इसे तीन बार लगा लो, हाथ पैर दर्द, घुटनों का दर्द, जोड़ों का दर्द सब ठीक, नब्बे साल का आदमी भी भागेगा। नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपको हमारी आयुर्वेद की ग्रंथ जिसको वाग्भट ऋषि ने लिखा था अष्टांग हृदयम, उसके अनुसार एक ऐसा पीड़ांतक तेल बनाना सिखाऊँगा जिसको जोड़ों में दर्द है, घुटनों में दर्द है, अर्थराइटिस, गठिया की समस्या है, जॉइंट पेन और नी पेन की प्रॉब्लम है, वो पूरी तरह से ठीक हो जाएगा। वीडियो को ध्यानपूर्वक देखिए, इससे महत्वपूर्ण वीडियो आपको पूरे यूट्यूब पे, पूरे इंटरनेट पे देखने को नहीं मिलेगी। इस तरह से आपको लाइव तेल बनाना कोई नहीं सिखाएगा। वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें, है ना। हमें कुछ भी लाइक करने के पैसे नहीं मिलते हैं, बस हमारा मोटिवेशन अप हो जाता है अगर आप हमारी वीडियोस को लाइक करते हैं, पसंद करते हैं तो कृपया करके लाइक कर दें। साथ में चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन घंटे के बटन को दबाने के बाद ऑल नोटिफिकेशंस पे क्लिक करना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि जब भी मैं अपने चैनल पे एक नई वीडियो अपलोड करूँ उसकी नोटिफिकेशन, उसकी जानकारी आपको आपके मोबाइल में तुरंत एक सेकंड के भीतर मिल जाए। यहाँ पे मैंने पाँच से दस ग्राम की मात्रा में जो खड़ी दाल चीनी की छाल होती है, जो आप वीडियो में देख रहे हैं, वो ली है, और एक लहसुन मैंने यहाँ पे लिया है, पूरा का पूरा लहसुन। ये देसी लहसुन मैंने लिया, आप देख सकते हैं जो मार्केट में हमारी सब्जी मंडी में लहसुन मिलता है वही वाला मैंने इस्तेमाल किया है। लहसुन के बीच में ऐसी प्रॉपर्टीज़ पाई जाती हैं, आपको भी पता होगा कि जोड़ों के दर्द के लिए, घुटनों के दर्द के लिए, घुटनों की ग्रीस खत्म हो गई है, उसके लिए लहसुन गार्लिक बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त होता है, बहुत फ़ायदेमंद होता है। अगले नंबर पे यहाँ पे मैंने दोस्तों अदरक लिया है, लगभग पाँच ग्राम की मात्रा में छिलका उतार करके। दोस्तों आपको भी अदरक ले लेनी है। अदरक के बीच में ऐसे गुण पाए जाते हैं जो कि ब्लड सर्कुलेशन को इम्प्रूव करके घुटनों की, जोड़ों की ग्रीस को बढ़ाने में मदद करते हैं। पहले ज़माने में तो दोस्तों बड़े बुजुर्गों को जोड़ों का दर्द, घुटनों का दर्द, घुटनों में अकड़न जकड़न हुआ करती थी, लेकिन आजकल के नौजवान युवाओं को 35-40 साल के लोगों को भी जोड़ों में, घुटनों में दर्द, चाहे महिला हो एवं पुरुष हो, दोनों को होने लग गया है। कारण है लाइफस्टाइल ख़राब होना और एक्सरसाइज ना करना। थोड़ा सा जॉगिंग किया करें, रनिंग किया करें, बॉडी की स्ट्रेचिंग किया करें दोस्तों, आपको कभी भी बुढ़ापे में जोड़ों घुटनों का दर्द नहीं होगा। अगले नंबर पे यहाँ पे मैंने लौंग लिया, जिसको हम अंग्रेजी में क्लोव्स कहते हैं। ये भी बहुत ज़बरदस्त होता है, बहुत बेहतरीन होता है ऐसी महिलाओं के लिए, ऐसे पुरुषों के लिए जिनको जोड़ों में दर्द होता है, घुटनों में दर्द होता है। इवन मार्केट में जो महंगे महंगे तेल बनाए जाते हैं ना जॉइंट पेन के, जोड़ों के दर्द के, घुटनों के दर्द के, उसके बीच में क्लोव्स का ऑयल डाला जाता है, यानी कि जो लौंग का तेल होता है वो डाला जाता है। बहुत फ़ायदेमंद होता है दोस्तों जोड़ों के दर्द के लिए, घुटनों के दर्द के लिए, नी पेन, बैक पेन यानी कि कमर पीठ का दर्द है, अर्थराइटिस गठिया की समस्या है, शरीर की किसी भी हिस्से में बॉडी पेन्स हो रही है उसके लिए। अगले नंबर पे यहाँ पे जो मैंने जड़ी बूटी ली है, आप सभी जानते होंगे इसको, ये मैंने कैरम सीड्स लिए हैं। इसको हिंदी में हम अजवाइन कहते हैं दोस्तों। सभी के घर में पुराने ज़माने से दादी नानी अजवाइन का इस्तेमाल पेट खराब होना, बदहजमी की समस्या होना, कॉन्स्टिपेशन की प्रॉब्लम होने में किया जाता रहा है अजवाइन का इस्तेमाल। लेकिन बहुत सारे लोग ये जान करके हैरान रह जाएँगे कि अजवाइन से बेहतरीन वातनाशक औषधि दुनिया में कोई नहीं है दोस्तों। ये इतनी बेहतरीन होती है जोड़ों के दर्द के लिए जिसकी आप कुछ करोड़ों की कीमत नहीं लगा सकते हो, इतनी बेहतरीन होती है। छोटी छोटी चीज़ें होती हैं जिनकी अगर हमें नॉलेज होना तो हमारे लाखों रुपए बच सकते हैं दोस्तों। क्योंकि जब आप जोड़ों को चेंज कराने जाते हो, अपने टखनों को चेंज करवाने जाते हो, तो आपको ही पता है आपके लाखों रुपए लगते हैं। और जो उसका दर्द होता है ना, उसकी आप कीमत नहीं लगा सकते हो घुटनों में, चलने में, जोड़ों में। तो ये बहुत छोटी सी चीज़ें जो हमारे घर पे घरेलू अवेलेबल होती हैं, वही हमारी समस्याओं को ठीक कर सकती हैं। बस जानकारी के अभाव में, सही जानकारी ना होने के कारण आजकल लोग आयुर्वेद के ऊपर ध्यान नहीं देते हैं, उसके कारण हम इन चीज़ों से वंचित रह जाते हैं। अगले नंबर पे जो मैंने औषधि यहाँ पे लिया ना, उसका जिक्र, उसका वर्णन श्री राजीव दीक्षित जी ने अपने बहुत सारे व्याख्यानों में किया है। मेथी दाना दोस्तों, अंग्रेजी में इसको फेनेग्रिक सीड्स बोलते हैं। मेथी दाना सबसे अति उत्तम जोड़ों के दर्द के लिए, घुटनों के दर्द के लिए नाशक औषधि मानी गई है हमारी आयुर्वेद की ग्रंथ अष्टांग हृदयम में। इससे बेहतरीन औषधि दोस्तों जोड़ों के दर्द को, घुटनों के दर्द को ठीक करने के लिए हमारी आयुर्वेद के ऋषियों ने दूसरी कोई भी नहीं बताई है। तो आप इसी से अंदाज़ा लगा सकते हैं कितनी बेहतरीन होती है। सिर्फ खाली जोड़ों के दर्द में नहीं, घुटनों के दर्द में नहीं, बल्कि अगर आपको कमर पीठ में, शरीर के किसी भी हिस्से में बॉडी पेन्स या दर्द रहती हैं, तो ये सभी प्रकार के दर्द को दूर करने में आपकी सहायता करती है। आप क्या कर सकते हैं, कमर पीठ में मान लो किसी को दर्द है तो वहाँ पे उसको उल्टा लिटा के मेथी दाना उसकी कमर पे रख के जहाँ पे उसको दर्द हो रहा है वहाँ पे ऊपर से गर्म कपड़ा बांध सकते हो। जो कपड़ा होता है ना दोस्तों, जब हमें मोच आ जाती है या फिर किसी को फ्रैक्चर हो जाता है तो ऊपर से गर्म कपड़ा लगाते हैं। वैसे कपड़ा बांध करके अगर आप रखोगे रात भर, सुबह आप देखोगे दोस्तों पूरी तरह से आपका दर्द गायब हो जाएगा। इतनी पावरफुल होती है मेथी दाना। यहाँ पे मैंने पत्थर का या फिर लोहे का खलबट्टा ले लिया है। उसके बीच में दोस्तों आपको लगभग तीन से चार ग्राम की मात्रा में, मैक्सिमम पाँच ग्राम की मात्रा में लौंग को डाल करके इस तरह से, जैसे मैं ये लाइव आपके सामने वीडियो में कूट रहा हूँ, आपको कूट लेना है। और ये जितनी भी मैंने जानकारी बताई है ना, बहुत सारे लोग बोलते हैं कि सर आप जल्दी जल्दी क्यों नहीं बताते हो। मैं जल्दी जल्दी वीडियो में इसलिए नहीं बताता हूँ क्योंकि हर एक जानकारी सही से एक्सप्लेन करना बहुत ज़रूरी है। अगर मैं जल्दी बता दूंगा, आप गलत इस्तेमाल उसका प्रयोग कर लोगे तो आपको नुकसान कर जाएगा। तो यहाँ पे लोहे का जो मैंने डंडा लिया वो लेना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि आयरन के जब पोषक तत्व जड़ी बूटियों के बीच में आते हैं तो दोस्तों ये अलग ही कमाल करते हैं। अभी हम तेल बनाएंगे इसका कढ़ाई में गर्म करके। तो ये तेल बनाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि आपको इसी तरह से जड़ी बूटियों को कूटना है। अब मैंने यहाँ पे सबसे पहले लौंग कूट लिया था। अब मैं यहाँ पे दालचीनी लूँगा। मार्केट में दो तरह की दालचीनी आती है। मैंने यहाँ पे जो छाल वाली दालचीनी होती है ना, वो ली है दोस्तों। आपको भी ये वाली दालचीनी लेकर के आनी है और इसको भी कूट करके दोस्तों आपको इसका पाउडर बना लेना है। मैं आपको अभी बता रहा हूँ कैसे आपको तेल बनाना है। दोस्तों यहाँ पे कढ़ाई में लगभग लगभग 100 मिलीलीटर की मात्रा में आपको सरसों का तेल गर्म करने के लिए छोड़ देना है। जैसे ही वो हल्का गर्म हो जाए, धुआँ निकलने लगे, धीमी आंच पे आपको रखना है। जो लहसुन हमने एक लिया था ना, उसको खोल के उसके पूरे छिलके छोटे-छोटे करके, इससे भी छोटे आप चाहें तो कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे बारीक इसमें काटे हैं लहसुन के टुकड़े, ज़्यादा छोटे नहीं किए हैं। तो आपको भी इस तरह से काट के जो हमने लौंग लिया था वो भी आपको इसके बीच में डाल देना है, दालचीनी भी आपको इसके बीच में डाल देनी है और धीमी आंच पे लहसुन को, लौंग को, दालचीनी को आपको धीरे-धीरे करके पकाते रहना है। ध्यान रखिए, अगर आपकी गैस की फ्लेम तेज़ हो जाएगी तो दोस्तों इसका जो बॉइलिंग पॉइंट होता है ना ऑयल का, सरसों का, मस्टर्ड तेल का, वो दोस्तों बहुत ज़्यादा होता है। तो जैसे ही वो बॉइलिंग पॉइंट को क्रॉस कर देगा और अगर आपका आँच है वो बहुत ज़्यादा हाई फ्लेम पे होगी, ऊंची होगी, तो दोस्तों ये तेल ख़राब हो जाएगा, इसके पोषक गुण नहीं आएंगे बीच में। अभी मैं यहाँ पे दालचीनी का भी पाउडर इसके बीच में मिला देता हूँ। पहले मैंने लौंग का मिलाया था। सभी चीज़ों को मिला के मैंने अच्छे से यहाँ पे मिक्स कर लेना है इनको। अभी इसमें और भी बहुत सारी जड़ी बूटियाँ जाएंगी, लेकिन पहले आपको इसको दो से तीन मिनट तक स्टिर करते चम्मच को चलाते रहना है और धीमी आंच पे पकाते रहना है लगभग तीन से साढ़े तीन मिनट तक। जिनको भी जोड़ों में, घुटनों में दर्द होता है उनको एक चीज़ का ध्यान रखना है कि खट्टी चीज़ें नहीं खानी है, ठंडी चीज़ें नहीं खानी है दोस्तों बहुत ज़्यादा, जैसे आइसक्रीम हो गई, बर्फ़ वाला पानी हो गया, और खड़े होके कभी भी पानी नहीं पीना, बैठ करके पानी पिएं। दोस्तों ये बहुत ज़रूरी चीज़ें होती हैं जो मैं आपको बता रहा हूँ, इन चीज़ों का ध्यान रखें। हफ्ते में एक बार मिट्टी से स्नान अवश्य करें, जिसको अंग्रेज़ी में मड बाथ बोलते हैं। आयुर्वेद में और योग में दोस्तों ये बहुत महत्वपूर्ण बताया गया है अपने शरीर को स्वस्थ रखने के लिए, जोड़ों के दर्द, घुटनों के दर्द से बचने के लिए और आयु को लंबा करने के लिए मड बाथ बहुत ज़्यादा अत्युत्तम होता है। यहाँ पे पाँच ग्राम की मात्रा में मैंने अदरक यानी कि जिंजर ले लिया है, उसको भी मैं इसके बीच में डाल करके अच्छे से पका लूँगा। एक और चीज़ मैं आपको हाईली रिकमेंड करूँगा दोस्तों, मेरी इस वीडियो को देखने के बाद यूट्यूब पे आपको सर्च करना है ईशा फाउंडेशन सदगुरु जग्गी वासुदेव। दोस्तों उनसे आपको एक प्रैक्टिस सीखनी है, उनका हठ योगा टीचर आप अपने घर पे बुला करके एक प्रैक्टिस सीखेंगे जिसका नाम है अंग मर्दना। अंग मर्दना का स्पेलिंग मैं आपको बता देता हूँ, A N G A M A R D A N A. अंग मर्दना ये जो प्रैक्टिस होती है ना दोस्तों, ये बहुत ज़बरदस्त होती है आपके जो जोड़ होते हैं, घुटने होते हैं और लिम्स होते हैं ना, उनको स्ट्रांग बनाने के लिए। यहाँ पे मैंने मेथी दाने, अजवाइन जो थी मैंने यहाँ पे ली थी शुरू में वीडियो में, वो मैंने ले लेनी है लगभग छोटे वाला जो आधे से एक चम्मच होता है ना, अभी मैं आपको लाइव वीडियो में डाल के दिखाऊंगा। जितनी क्वांटिटी में डालूंगा उतनी ही क्वांटिटी में आपको डालना है। ये देखिए इतनी क्वांटिटी में इसके बीच में दोस्तों मैं डाल दूंगा इस तरह से, और इसको भी धीमी आंच पे पकाते रहूँगा। आप देख सकते हैं यहाँ पे ध्यान से कि मेरी जो आंच है गैस के फ्लेम की वो बहुत ज़्यादा धीमी है। इसको अजवाइन को भी हम अच्छे से पका लेंगे। अब आप देख सकते हैं इस वीडियो में हमने जितनी भी चीज़ें ली हैं, लहसुन, दालचीनी, अजवाइन, वो सभी कितनी पावरफुल होती हैं। यहाँ पे इतनी क्वांटिटी में मेथी दाना आपको डाल देना है।
जितनी क्वांटिटी में मैंने डाला है फेनिग्रिक सीड्स। अब आप देख सकते हैं इसमें हमने कोई भी खतरनाक जहरीली चीज़ का इस्तेमाल नहीं किया है, सभी हेल्दी चीज़ों का इस्तेमाल किया है और ये सभी की सभी चीज़ें जोड़ों के दर्द के लिए, घुटनों के दर्द के लिए फ़ायदेमंद होती हैं। जैसे आपका तेल तीन से चार मिनट पक जाए, मेथी दाना और अजवाइन डाल करके बंद कर दीजिए गैस को। ठंडा होने के बाद इस तरह से कांच की शीशी में आप छान करके तेल को निकाल के स्टोर करके एक से डेढ़ हफ़्ते तक रख सकते हो और इसकी मालिश कर सकते हो डेली रोज़ाना रात को सोते समय। दोस्तों, और सुबह भी उठ के आपके ऊपर निर्भर करता है, अगर आपके पास टाइम ज़्यादा तो सुबह भी कर सकते हो, वरना रात को सोते समय इसकी डेढ़ महीने तक मालिश करो, उसके बाद बंद कर दो और जितनी भी मैंने अन्य चीज़ें बताई हैं उनका सेवन करो। फ्रूट्स आपकी डाइट में 40 परसेंट से अधिक होने चाहिए, फ्रूट्स या फिर सलाद दोस्तों ज़रूर होना चाहिए जब भी आप लंच, ब्रेकफास्ट, डिनर करते हैं। धन्यवाद दोस्तों, मुझे उम्मीद है आज की जानकारी आपको अच्छी लगी होगी।